हाय दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BT Fitness पे। तो आज इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि अगर आप वेट गेन करना चाहते हो, मतलब अगर आप मसल गेन करना चाहते हो या फिर अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो, क्या alcohol इसके, इस गोल के ऊपर बुरा इफेक्ट डाल सकता है कि नहीं। देखिए, मुझे आपको ये समझाने की ज़रूरत नहीं है कि क्या आपके हेल्थ के ऊपर कितना बुरा इफेक्ट डाल सक, डाल सकता है alcohol, आप खुद ये जानते हो। बट अगर फिर भी आप इसे छोड़ नहीं पा रहे हो तो आप मैक्सिमम एक महीने में कितना दिन आप alcohol पी सकते हो, alcohol कंज्यूम कर सकते हो, जिससे आपका जो गोल है वेट गेन का या फिर वेट लॉस का, उसके ऊपर ज़्यादा कुछ इफेक्ट नहीं आएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले समझते हैं, पहले देखते हैं कि अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो आप एक महीने में कितना दिन आ, यहाँ पर alcohol कंज्यूम कर सकते हो। देखिए, alcohol में एम्प्टी कैलोरीज होता है, मतलब इसमें कोई protein या फिर कार्ब्स या फिर फैट ये कुछ भी नहीं होता है। मतलब अगर आप इसे पीते हो तो आपका बॉडी इसे एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, डायरेक्ट इसे क्या करेगा, फैट में डिपोजिट करेगा, फैट में स्टोर कर लेगा, जिससे आपका आपके बॉडी में फैट परसेंटेज धीरे धीरे और ज़्यादा होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। इसीलिए अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो आप एक महीने में मैक्सिमम दो दिन आप यहाँ पर कंज्यूम कर सकते हो, alcohol पी सकते हो, या फिर आप हो सके तो घर में कुछ ओकेशन है, मतलब कुछ पार्टीज़ है, कुछ फंक्शन है, उसमें आप ओकेशनली आप पी सकते हो, जिससे ज़्यादा कुछ आपके बॉडी के ऊपर, हेल्थ के ऊपर ज़्यादा कुछ इफेक्ट नहीं आएगा। दूसरी तरफ देखते हैं कि अगर आप मसल गेन करना चाहते हो तो आपको एक महीने में कितना दिन आप मैक्सिमम alcohol पी सकते हो। देखिए, आप जब मसल गेन गेनिंग प्रोसेस में हो तो आप यहाँ पर वेट ट्रेनिंग कर रहे हो, मतलब आप हैवी वेट लिफ्ट कर रहे हो, तो उसे मसल रिकवरी प्रोसेस के लिए टाइम चाहिए होगा, protein सिंथेसिस के लिए टाइम चाहिए होगा, जिससे आपका मसल रिकवर होगा और आपको आपका जो मसल साइज़ है वो दिखने में बड़ा लगेगा। इसलिए आप अगर आप alcohol पीते जाओगे तो दो दिन उसे रिकवरी में, रिकवरी प्रोसेस में टाइम लग, लग जाएगा बॉडी को, तो रिकवर अच्छे से हो नहीं पाएगा, जिससे क्या होगा, आपका यहाँ पर जो रिकवरी प्रोसेस है वो डिले होते जाएगा। मतलब अगर आप मसल गेन गेनिंग जो प्रोसेस है उसके दौरान आप अगर हफ्ते में एक दिन आप alcohol कंज्यूम करते हो तो दूसरा दिन यहाँ पर आपका जो रिपेयरिंग प्रोसेस है वो हो कंप्लीट हो जाएगा, जिससे क्या होगा, बाकी का जो पाँच दिन है वहाँ पर आपका protein सिंथेसिस भी जारी रहेगा और आपका जो मसल रिकवरी प्रोसेस है वो भी सही रहेगा और आपका मसल यहाँ पर ग्रोथ मिलेगा आपको। बट अगर आप हफ्ते में दो दिन पी रहे हो, तीन दिन पी रहे हो, तो यहाँ पर क्या होगा, आपका जो रिकवरी प्रोसेस है मसल वो डिले होता जाएगा, जिससे जिसकी वजह से आपका मसल यहाँ पर रिकवर नहीं हो पाएगा और ग्रो हो नहीं पाएगा। और बहुत सारा रीज़न है, जैसे कि अगर आप आ, आ, alcohol पी रहे हो तो यहाँ पर आपका जो नॉर्मल इंसान से आपका जो protein सिंथेसिस प्रोसेस है वो फोर्टी परसेंट स्लो हो जाता है। मतलब सोच लीजिए कि आप, आपका और मेरा यहाँ पर वेट, यहाँ पर आपका मेरा हाइट, एज सब कुछ एक है, हम आ, स, दोनों ही सेम ट्रेनिंग करते हैं, हफ्ते में पाँच दिन ट्रेनिंग करते हैं, बट आपका आप क्या करते हो, alcohol पीते हो हफ्ते में चार से पाँच दिन, और मैं क्या करता हूँ, alcohol थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी मैं कंज्यूम नहीं कर कर रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या होगा, आपके बॉडी में जो protein synthesis process है वो मेरे से 40 परसेंट स्लो हो जाएगा, जिससे क्या होगा, आपका मसल रिकवरी प्रोसेस अच्छे से हो नहीं पाएगा और आप जो वेट गेन करना चाहते हो या फिर मसल गेन करना चाहते हो वो आप कर नहीं पाओगे। तो यहाँ पर अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो आप ओकेशनली कुछ फंक्शन में पी सकते हो या फिर आप एक महीने में मैक्सिमम दो से तीन दिन आप पी सकते हो। बट अगर आप मसल गेन करना चाहते हो तो यहाँ पर आप हफ्ते में एक दिन पी सकते हो या फिर आप इसे धीरे धीरे कम करते जाइए। आप महीने में एक महीने में दो दिन या फिर एक दिन पिए alcohol कंज्यूम कर सकते हो, जिससे आपका जो ये गोल है वेट गेन का या फिर वेट लॉस का, उससे उससे मतलब उस पर ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपके मन में फिर भी कुछ सवाल रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हो, मैं आपका सवाल का आंसर ज़रूर दूंगा।